दोस्तों आज हम करने वाले हैं कैमरा टेस्ट।
इसी poco x2 का। तो देखते हैं किस प्रकार की कैमरा क्वालिटी हमें प्रोवाइड कर देता है। तो चलिए शुरुआत करेंगे फ्रंट कैमरा से, उसके बाद वीडियोस लेंगे, इसके ई I S का भी टेस्ट कर लेंगे फ्रंट कैमरा से और रियर कैमरा से भी। उसके बाद फ़ोटोज़, फिर लो लाइट कंडीशंस में भी कुछ शॉट लिए जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, ये video रिकॉर्ड हो रही है फ्रंट कैमरा से इसी poco x2 से। तो जो रेजोल्यूशन है that is ten eighty P. यहाँ पे आप देख सकते हैं डायनेमिक रेंज कुछ आपको ऐसी देखने को मिल जाएगी, अपोजिट टू सन। दोस्तों ये video रिकॉर्ड हो रही है फोर के थर्टी एफ पी एस में। देखिए फोर टू तो टू एक्स जूम है ये। ये देखिए वन एक्स पे है ये। यहाँ से जूमिंग कैपेबिलिटी आप देख रहे हैं इसकी।
एक ही पैरा ले हो।
तो ये देख रहे हैं शन, इससे आपको डायनेमिक रेंज का भी आइडिया लग जाएगा। तो कुछ इस प्रकार की video क्वालिटी आपको मिलेगी फोर के में अगर आप रियर कैमरे से शूट करते हैं। और ये देखिए ये कुछ लोग, यहाँ से मैं आपको स्टेबलाइजेशन भी दिखाता हूँ, एक हाथ पे हेल्ड किया हुआ है। तो ई I S इसमें देखने को मिल जाता है। दोस्तों ये video रिकॉर्ड हो रही है sixty F P S ten eighty P पे। तो यहाँ पे देखिए सन अपोजिट में है। उसके स्टेबलाइजेशन का टेस्ट आपको मैं दिखाता हूँ। कुछ इस प्रकार की स्टेबलाइजेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और ये है एक स्पॉट, यहाँ पे जो है ट्रक पलट गई थी। दोस्तों ये है ten eighty P thirty F P S पे। जूमिंग कैपेबिलिटी की अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो, तो देखिए टू एक्स तक का यहाँ पे आपको जूम देखने को मिलेगा। तो स्टेबलाइजेशन की अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो फ्रंट के स्टेबलाइजेशन की टेन एटी पी में, तो फ्रंट में भी आपको ई I S देखने को मिल जाता है। ये video रिकॉर्ड हो रही है फ्रंट कैमरा से इसी poco x2 से। तो जो रेजोल्यूशन है that is ten eighty P. यहाँ पे आप देख सकते हैं डायनेमिक रेंज कुछ आपको ऐसी देखने को मिल जाएगी, अपोजिट टू सन।
दोस्तों ये video रिकॉर्ड हो रही है 4K में विदाउट फ्लैश, तो कुछ ऐसी आपको क्वालिटी देखने को मिलती है। और लो लाइट कंडीशन आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन देखने को मिल रहा है यहाँ पे। और इस साइड आप देख सकते हैं छोटे से स्टोर रूम में हम लोग आए हैं। तो देखिए फ्लैश के साथ जो है वो video क्वालिटी में चार चांद लग जा रहा है और काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन, काफ़ी ज़्यादा अच्छी video क्वालिटी आपको देखने को मिल रही है। अगर मैं बात करता हूँ इसी लो लाइट कंडीशन में, सो मतलब बहुत ज़्यादा बेहतरीन आपको video क्वालिटी देखने को मिलती है। तो लो लाइट कंडीशन में कुछ आपको ऐसे शॉट्स देखने को मिलेंगे। ये है विदाउट फ्लैश में। अगर मैं एक्सट्रीम लो लाइट की अगर मैं बात करता हूँ तो वहाँ आपको बिल्कुल नहीं दिखेगा, लेकिन ये जो आपकी लो लाइट है यहाँ पे मुझे समझ लीजिए कि इससे थोड़ा कम विजिबल है, यानी काफ़ी बेहतरीन आपको लो लाइट कंडीशंस में देखने को मिल जाती है video क्वालिटी। ये है with flash low light condition में 1080p में ये video रिकॉर्ड हो रही है। तो यहाँ भी आपको जो क्वालिटी देखने को मिलती है वो भी ज़्यादा बेहतरीन देखने को मिलती है। कुछ इमेजेस भी आपको मैं दिखाता हूँ। देख रहे हैं आप 1080p में शूट हो रहा है इसी के फ्रंट कैमरा से विदाउट फ्लैश। तो फ्लैश आगे आपको देखने को नहीं मिलता है क्योंकि फ्लैश के लिए कोई जगह नहीं है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ऐसी कुछ आपको video क्वालिटी देखने को मिल जाती है। एक्सट्रीम लो लाइट कंडीशन है।
दोस्तों ये हैं लो लाइट में लिए हुए कुछ फ़ोटोज़। तो अगर आप इन पे गौर फरमाएंगे तो जैसा हम लोगों ने देखा था ये नॉर्मल शॉट है, यहाँ पे नाइट मोड का इस्तेमाल नहीं हुआ है। तो नेक्स्ट शॉट जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ उसमें नाइट मोड का है और जिसमें हमने video बनाई थी वैसे ही लाइटिंग कंडीशन है। तो जो ये नेक्स्ट शॉट है आपका, ये है आपका नाइट मोड वाला शॉट, यानी अगर नाइट मोड में आप लेते हैं कुछ इस प्रकार का शॉट आपको देखने को मिल जाता है। इसी के साथ एक और पिक्चर है जिसको आप अगर देखेंगे तो देखिए यहाँ पे अगर मैं डिटेल्स वगैरह की बात करता हूँ तो वो काफ़ी अच्छा है। जिस हिसाब से लो लाइट कंडीशन था वहाँ काफ़ी अच्छी फ़ोटोज़ आई हुई हैं। अगर आप ये मान के चलें तो काफ़ी अच्छा इसने परफॉर्म किया है। नेक्स्ट है ये देखिए फ्लैश वाला शॉट है, यानी अगर आप फ्लैश का इस्तेमाल करते हैं तब क्वालिटी में चार चांद लग जाता है और, और अच्छी आपको इमेजेस यहाँ पे देखने को मिल जाती है अगर आप इस्तेमाल करते हैं फ्लैश का। तो ये वाली आप शॉट देख सकते हैं, यहाँ भी हमने फ्लैश का यूज़ किया हुआ है पोको रूडी। और नेक्स्ट शॉट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ देखिए इसमें भी फ्लैश का इस्तेमाल किया है, यानी कलर्स वगैरह जो हैं वो काफ़ी अच्छे आ रहे हैं, काफ़ी एक्यूरेट आ रहा है। और वैसे फ्लैश के साथ है तो आप समझ सकते हैं कि कैसा आना चाहिए। चलिए अब कुछ बात कर लेते हैं हम 64 मेगापिक्सल वाले शॉट्स की। तो एक नॉर्मल आपका 64 मेगापिक्सल वाला शॉट है जिसमें आप देख सकते हैं कि किस प्रकार का आपको कलर देखने को मिलता है और रेजोल्यूशन आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, यानी इतना ज़्यादा जूम करने के बाद भी देखिए इमेज जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी आई हुई है। अब यहाँ पे डायनेमिक रेंज की अगर मैं आपसे बात करता हूँ नेक्स्ट इमेज में तो वो आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप डिटेल्स वगैरह के बारे में, और ऊपर अगर आप स्काई देखेंगे तो बहुत ज़्यादा अगर हाईली कैप्चर मैं बात करूँ तो वहाँ पे स्काई बहुत ज़्यादा विजिबल नहीं है। डायनेमिक रेंज मतलब ठीक है, बाकी इमेज जो है काफ़ी शार्प आई है, अच्छी आई है, थोड़ा वार्म आपको इमेजेस देखने को मिलेंगी। कुछ हमने पोर्ट्रेट शॉट्स में भी इमेजेस लिए हुए हैं तो आप उसको भी देख सकते हैं कि पोर्ट्रेट शॉट्स में आपको कैसी इमेजेस देखने को मिलती हैं।
तो पोर्ट्रेट शॉट्स में भी
डिटेल्स वगैरह अच्छी आई हैं, इमेज जो है वो अच्छी कैप्चर हुई है और poco x2 जो है वो काफ़ी अच्छी इमेजेस को कैप्चर करता है। यहाँ आपका 64 मेगापिक्सल का मेन sensor है और जो आपका अल्ट्रा वाइड sensor का इस्तेमाल हुआ है वो है 8 मेगापिक्सल का, प्लस दो और दो मेगापिक्सल के दो शॉट्स हैं, मैक्रोज और depth sensor जिसमें दिया हुआ है। तो आप ये नॉर्मल शॉट देख सकते हैं, इसमें आपका जो ये शॉट है ये है 64 मेगापिक्सल का शॉट। तो यहाँ पे डिटेल्स वगैरह काफ़ी अच्छी आई हुई हैं इमेज में। और यहाँ पे आप अगर ग्रीनरी की बात करते हैं तो देखिए जो आपके ट्रीज़ हैं वो थोड़ा ज़्यादा मतलब सैचुरेशन वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इमेज आपको थोड़ी वार्म देखने को मिलती है, यानी ओवरऑल एक इमेज आपको ऐसी मिलेगी जो कि आप कह सकते हैं कि हाँ ये अच्छी लगने वाली है। और डिटेल्स काफ़ी अच्छे कैप्चर किए हुए हैं, देखिए सब कुछ आराम से डिफ्रेंशिएट आप कर सकते हैं। नेक्स्ट शॉट ये हमारा है मैक्रो शॉट जो कि दो मेगापिक्सल का आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे डिसेंट क्वालिटी है, दो मेगापिक्सल है तो आप और ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर शॉट की मैं बात करता हूँ तो ये देखिए ये भी नॉर्मल शॉट है। यहाँ पे भी स्किन को जो है डिटेल्स वगैरह की बात करूँ तो वो अच्छी है, स्किन थोड़ा यहाँ पे भी वार्म हो जाती है, थोड़ा सैचुरेटेड और वार्म इमेजेस आपको देखने को मिलती हैं। आपका कुछ ऐसे हमने रैंडम और शॉट्स लिए हुए हैं, ये देख सकते हैं ये भी एक शॉट है। तो यहाँ भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं डायनेमिक रेंज का। और नेक्स्ट शॉट अगर मैं पोर्ट्रेट शॉट की बात करता हूँ तो देखिए ये है पोर्ट्रेट शॉट एक और। तो ये जो पोर्ट्रेट शॉट है इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस प्रकार का आपको देखने को मिलता है डिटेल्स वगैरह। मैक्रो शॉट एक और हमने कैप्चर किया हुआ है, तो ये देखिए ये भी एक मैक्रो शॉट है और यहाँ पे आपको धूल वगैरह दिख रही होगी इस पत्तियों के ऊपर। और नेक्स्ट शॉट की अगर मैं बात करता हूँ तो वहाँ पे आप देखिए ये है हमारा नेक्स्ट शॉट जो कि है हमारा एक 64 मेगापिक्सल वाला शॉट, यानी इसमें जो है हाई रेजोल्यूशन का इस्तेमाल हुआ है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि यार कितनी आपको डिटेल्स देखने को मिल जाती हैं। बाकी ये हमारा नेक्स्ट शॉट है, यहाँ पे आपका जो है वही पोर्ट्रेट वाला शॉट है। तो पोर्ट्रेट में आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है अगर आप कैप्चर करते हैं। तो ऐसे हमने कुछ और शॉट्स लिए हुए हैं जिनको आप देख सकते हैं और इससे आपको ईजिली जो है अंदाज़ा लग जाएगा कि किस प्रकार की कैमरा क्वालिटी आपको देखने को मिलती है। डायनेमिक रेंज वगैरह काफ़ी अच्छे आए हुए हैं। सब जो आपकी इमेजेस देखने को मिलेंगे, देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा वार्म इमेजेस देखने को मिल रही हैं, यानी थोड़ा सैचुरेशन और कॉन्ट्रास्ट आप देख सकते हैं कि इसमें ज़्यादा आपको लग सकता है। आप हालांकि उसको बाद में एडिट भी कर सकते हैं। ओवरऑल जो आपको देखने को मिल जाती है इमेजेस में क्वालिटी, क्लैरिटी, रेजोल्यूशन, वो सब काफ़ी ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगा। और पैनोरामा शॉट की अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो एक शॉट हमने पैनोरामा में भी लिया है जो आपके सामने नज़र आ रहा है। तो ये देखिए कुछ इस प्रकार का पैनोरामा शॉट आपको देखने को मिलेगा।
तो अगर आपको video पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, video को लाइक भी कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं किसी अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।